इस संसार में हर कोई ब्यक्ति जाता है कि उसके जीवन में धन की कभी कोई कमी ना हो धन कमाने के लिए वो दिन रात लहनत करता है जिससे कि वो अपने एक्छाओं को पूरा कर सके और अपना जीवन अराम दायक ब्यक्तित कर सके लेकिन लाख कोशिश करने के बावजूद भी ब्यक्ति को अपने जीवन में सफलता हासी नहीं हो पाती है क्या कभी आप लोगों ने सोचा है कि ऐसा क्यों होता है नहीं न तो चलिए हम आपको बताते हैं ऐसा इसलिए होता है क्योंकि मेहनत करने के साथ साथ भाग्य का भी साथ होना बहुत ही जरूरी है अगर भाग्य साथ दे तो आपको कम मेहनत में अधिक सफलता प्राप्त होती है ऐसे इस्तिती में धन की देवी मातालक्षमेजी की करपा होना बहुत ही अवश्यक है अगर धन की देवी मातालक्षमेजी की करपा हो तो आपके जीवन में धन से संबंदित सभी परिशानिया दोल होती है और आपका जीवन सुख संब्रिदी से परिपून रहता है जोती शास्त्र कानुसार सितंबर महीने की शुरुवात में कुछ राश्यों के लिए समय बहुत ही शुब रहने वाला है इन राश्यों के ब्यक्तियों के उपर धन की देवी माता लक्षमी जी की अपार कृपाद रिष्टी बनी गहेगी और धन की समस्याय भी दूर होंगी आज हम आपको इस खबर के माध्यम से ऐसी पाँच राश्यों के बारे में बताने वाले हैं जिनको सितंबर महीने की शुरुवात में धन लाव प्राप्थ होगा तो चलिए आपको बताते हैं कि किन पाँच राश्यों के उपर महालक्षमी महरवान होने वाली है फिर हम आपको बताएंगे बाकी की बचे हुई राश्यों का हाल कि कैसा रहेगा उनका आने वाला समय तो जिन पाँच राश्यों के उपर महा लक्ष्मी में हरवान होने वाली हैं उन राश्यों में से सबसे पहले नंबर पर है मेश रासी मेश रासी वाले बेक्तियों को सितंबर महीले की शुरुवात में धन की देवी माता लक्षमीजी की अपार कृपाद्रिष्टी प्राप्थ होने वाली है जिसकी वज़ा से इंकाम मन कारियों में लगेगा जो बेक्ति व्यापारी हैं उनके लिए आने वाला समय बहुत ही उत जायदा मिलेगा धन की देवी माता लक्षमीजी की कृपा से आपकी आर्थिक इस्तिती मजबूत बनेगी आपका जीवन भी खुशहाल रहेगा दूसरा कन्या राशी कन्या राशी वाले व्यक्तियों का सितंबर का महीना बहुत ही उत्तम रहने वाला है इस राशी वाले व प्रगती के योगबंद हैं जिसकी वज़ा से आपका मन भी प्रसन्न होगा आप अपने साथी से कोई उपहार प्राप्त कर सकते हैं धन की देवी माता लक्षमीजी आपके जीवन से सभी परिशानियों का खात्मा करेंगी और आपकी आर्थिक इस्तिती भी मजबूत बहुत ही शुब सावित होने वाना है इस राशी वाले बेक्तियों को वहन सुथ की प्राप्ती होगी आपके द्वारा किया गया आर्थिक निवेश फार्दे मन सावित होगा आपका स्वास्त ठीक रहेगा आप अपने कार्य अस्थर पर सही फैसले ले पाएंगे मित्रों क पूरा सहयोग मिलेगा आपको आय के नए शुरूत प्राप्त होंगे धन की देवी माता लक्षमीजे के किरपास से धन दे संबंदित सभी परिशानिया दूर होंगी परिवार के सरस्यों के बीच प्रेम बढ़ेगा सितंबर महीने में आप अपने कारे को ठीक प्रकार से प अपनी वानी से लोगों को अपनी ओर अकरशित करने में सफ़र रहेंगे आप किसी यात्रा पर भी जा सकते हैं जो कि आपके लिए बहुत ही फ्यादयमन साबित होगा दामपत्य जीवन सुखद रहेगा आपकी आर्थिक इस्तिति मजबूत रहेगी धन की देवी माता लक् पास से आपके सभी दुख दूर होंगे और आपके घर परिवार में सुख सम्रिधी बनी रहेगी पाचमा कुंबराशी कुंबराशी वाले बेक्टियों के उपर सितंबर महीने में धन की देवी माता लक्षमीजी की विशेश कृपा द्रिष्टी प्राप्थ होने वाली है आप नए वाहन की खरिदारी भी कर सकते हैं आप अपने कारशेत्र में हर समस्याओं का समधान असानी से करेंगे माता पिता का पूरा सायोग मिलेगा आपका स्वास्त भी ठीक रहेगा जीवन साती के साथ प्रेम बढ़ेगा आप दोनों के लिए दूसरे की भावनाव को सम मच पाएंगे आप किसी धार्मिक अस्थर की यात्रा पर भी जा सकते हैं जिससे कि आपके मन को शांती मिलेगी तो दर्शकों अभी तक हमने आपको बताया उन पांच राश्यों के बारे में जिनके ऊपर सितंबर महीने में धन की देवी माता लक्षमिजी की विशेश इक पर प्राप्ठोने वाली है, तो चलिए अब हम आपको बताते हैं बाद हैं की बचे हुई राश्यों का हाल की कैसा रहेगा उनका आने वाला समय तो बचे हुई राश्यों में से सुरू करते हैं बिशा ब्रासी वालों से ब्रिशाब रासी वाले बेक्टियों का सितंबर का महीना मिला जुरा सावित रहेगा आपके द्वारा किये गए कारियों की प्रशंसा होगी लेकिन परिजनों में असंतोष का वातावरण भी बना रहेगा भूमी आवास की समस्याओं से परिशानों रहेगे आर्थिक समस्या का सामना करना पड़ेगा आपको अपनी वानी पर नियंत्रों रखने की जरूरत है नहीं तो वाद विवाद होने की इस्तिती भी बंद ही है अब बात करते हैं मिथुन दाशी वालों की मिथुन दाशी वाले बेक्टियों के लिए सितंबर का महीना मध्यम फंदाई रहेग आपके आधित इस्तिती समाने रहेगी माता पिता का पूरा सायोग मिरेगा जीवन साथी के साथ नोक जोप होने की संभावना बने हुई है आपको अपनी सेहत का विशेष द्यान लखना होगा अब बात करते हैं करकराशी वालों की करकराशी वाले बेक्टियों का सितंबर का महीना अच्छा रहेगा आज यूका में नए प्रस्दाव मिल सकते हैं जो आपके लिए शुभ रहेगा दोस्तों का पूरा सायोग मिरेगा साहस प्राक्रम में बृद्धी होने की संभावना बन रही है लेकिन ब्यापारियों को अपने ब्यापारिक शित्र में साजेदा में अभ़े गे aus नियुदेरों से सावधान रहने क्या विशक्ता है कि आपके साजिदार की फिट्र में वाथाय पैदार सकते आपके ब्यापार में भी उतार चांग बना रहेगा अब बात करते हैं सिंग राशी वालों की, सिंग राशी वाले ब्यक्तियों का सितंपर का महीना समाने रहेगा, धार्मिक कारियों में आपकी रुची बढ़ेगी, घर परिवार में खुशिका वातावरन रहेगा, आप अपनी वाणी पर सयम रखें, आपको अपने कारियों के प्रति एकागरता बनाए रखना होगा, घर परिवार में मांगली कारिकरम होने की संभावना बन रही है, आपको पेड़ से संबंधित समस्याओं का सामना भी करना पड़ सकता है, इसलिए आप अपने खान पान पर खास ध्यान रखें, आप बात करते हैं ब्रेश्यक राशी ब्रेश्यक राशी वाले व्यक्तियों के लिए सितंबर का महीना मिला जुला साबित होगा, आप अपने प्रयासों से अपने घर की आर्थिक इस्तिति को रखी करने में सफल होगे, लेकिन आप किसे भी प्रकार के जोखी भरे कारियों को करने से दूर रहें, जो व्यक्ति विद्यार्ती हैं, उनको सिच्छा के छित्र में सफलता हासिर होगी, आप नए नए लोगों से मुलाकात भी करेंगे, जो कि आपके लिए फार्देमन साबित होगा, अब बात करते हैं धनु राशी वालों की, धनु राशी वाले व्यक्तियों का सितंबर का महीना चुनाव साथ साथ वाद विवाद होने की सम्हावना बन रही है, नेगी जीवन में कुछ बाधायें भी आ सकती हैं, इसलिए आपको समझदारी से काम लेना होगा, आपके दुश्मन सक्रिय रहेंगे, इसलिए आप सतर्क रहें, आपको अपनी सेहत का विशेस ध्यान रखना होगा, अब बात करते हैं में दाशी वालों की, में दाशी वाले बेक्टियों के लिए सितंबर का महीना मिला जुला सावित रहेगा, धन प्राप्ति के श्रोद अस्थापित होने के योग बन रहे हैं, आप कोई कीमती वस्तो को प्राप्त कर सकते हैं, आपको अपने स्वास्त्य प्रति सावधानी बरतने की जरूगत है, कारे अस्थर के बिरोधी परास्थ होंगे, अगर आप किसी यात्रा पर जाने का प्लान बना रहे हैं, तो आप यात्रा को टाल दे, नहीं तो दुरघटना होने की सम्भावना बन रही है Start your career with us